Hey winners, scientific breathing का जो प्रोसेस आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जिस पर हजारों स्टडीज अवेलेबल हैं जो ये कहती हैं कि ये प्रोसेस हमारी मेंटल हेल्थ के लिए सबसे बड़ी ब्लेसिंग है, जो न सिर्फ हमारे माइंड और इमोशंस को हील कर सकती है, बल्कि हमारी बॉडी भी खुद को अपने आप ठीक करने लगती है इस प्रोसेस से। हमारी बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन होना शुरू हो जाता है, हमारी बॉडी से जो टॉक्सिन्स हैं इस प्रोसेस से वो ऑटोमेटिकली बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं। ये बीपी को रेगुलेट करता है, स्ट्रेस को खत्म करता है, लॉन्जेविटी बढ़ती है, यानी उम्र हमारी लंबी होती है, हमें एक मेंटल क्लैरिटी मिलती है, हमारा फोकस, हमारी अवेयरनेस, हमारा कंसंट्रेशन और ज्यादा शार्पर होता जाता है, हमें बैलेंस्ड इमोशंस मिलते हैं, हमारी ओवर थिंकिंग कम होती जाती है। सोचो ओवर थिंकिंग कम होगी, कितना ज्यादा लाइफ में क्लैरिटी मिलेगी। और ये प्रोसेस हमें एक डिवाइन कनेक्शन भी एस्टैब्लिश करता है, जिसको किसी और वीडियो में हम जानेंगे अगर आपने चाहा तो। यानी हमारी लगभग हर एक प्रॉब्लम ठीक होने लगती है, जिसको एक सूत्र में कहा गया है तथाक्षीयते प्रकाश वर्ण, means the divine blessing, the divine brightness will uncover. जो गहरी श्वास है सबसे बड़ी शक्ति है, बस हमने इसको पहचाना नहीं है। और इस वीडियो में आगे जो डायाफ्रैग्मेटिक breathing की कुछ टेक्निक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इनको हमारे योगी सदियों से फॉलो करते आए हैं, इसलिए इनको योगिक breathing भी कहा जाता है। तो अब इस योगिक breathing को समझते हैं कि ये है क्या और इसको करना कैसे है। मेनली हमारे पास दो तरह के breathing पैटर्न्स होते हैं। पहले को बोला जाता है चेस्ट breathing और दूसरे को बोला जाता है डायाफ्रैग्मेटिक breathing. चेस्ट breathing का मतलब है कि हमारी जो श्वास है, हमारी सांस है, वो हमारी चेस्ट से यानी हमारे ऊपर ऊपर के पोर्शन से ही सांस लेकर के बाहर वापस चली जाए, जो कि 99.99% ऑफ द टाइम्स ऐसा ही हमारी सांस चल रही है। सिर्फ जब हम कभी गहरी यू नो ठंडी सांस भरते हैं तभी वो deep breathing हमारे पेट तक जा पाती है अनफॉर्चुनेटली। और दूसरे को कहा जाता है डायाफ्रैग्मेटिक breathing. बेसिकली सांस तो हमारी चेस्ट या हमारे पेट में नहीं जाती, वो जाती है हमारे लंग्स में और हमारे डायाफ्राम्स एक्सपैंड होते हैं। अगर हम उसको डीप नहीं लेते तो वो हमारे ऊपर ऊपर के लेवल तक रह जाती है, लेकिन अगर हम उसको ब्रेथ को डीप लेते हैं तो वो डायाफ्राम को एक्सपैंड करके नीचे की तरफ, जहां ब्लड का ग्रेविटेशनल सिस्टम के कारण ज्यादा फ्लो होता है, उस ब्लड से मिक्स हो पाती है। लेकिन अगर आप अभी अपनी ब्रेथ को नोट करो तो आप देखोगे कि एक ही सेकंड के अंदर ब्रेथ शायद यहां तक ही आई, गले तक ही, और वापस बेसिकली वो हमारे लंग्स में जा रही है, लेकिन वो इतनी छोटी है कि वो हमारे प्रॉपर लंग्स को एक्सपैंड नहीं कर रही है। और यही साइंटिफिक स्टडीज बताती हैं कि सबसे बड़ा कारण है आज इंसान की स्ट्रेस का, depression का, anxiety का, मेंटल प्रॉब्लम्स का और बहुत सारी डिजीजेस का। जितनी सांस हमारी बॉडी को चाहिए है उतनी हम उसको नहीं दे रहे हैं। अब इसको तीन स्टेप्स में समझाता हूं जिसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है।
और अगर ये मेरी बात मैं आपको कन्वे कर पाऊं, समझा पाऊं, तो वीडियो पर लाइक नहीं चाहिए, बस इन प्रैक्टिसेस को करना शुरू कर देना, वही मेरे इस वीडियो के लिए सबसे बड़ा रिवॉर्ड होगा। सबसे पहला है, जब हम चेस्ट breathing करते हैं तो हमको लेस ऑक्सीजनेटिव एनवायरनमेंट मिलता है, हमारी बॉडी को कम ऑक्सीजन मिलती है, हमारे ब्रेन तक ऑप्टिमम लेवल पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही है। हमारी बॉडी का ब्रेन बहुत थोड़ा सा पार्ट है, लेकिन हमारी बॉडी की सबसे ज्यादा ऑक्सीजन ये ब्रेन कंज्यूम करता है, क्योंकि यही यही वो सुपर कंप्यूटर है जो इस पूरी की पूरी बॉडी के सिस्टम को गवर्न कर रहा है, चलाए हुए है। और अगर कोई इंसान स्ट्रेस में है तो समझो उसके माइंड को सारा दिन बहुत ही एक्स्ट्रा माइल जाकर के काम करना पड़ रहा है। अगर हम उसको ऑप्टिमम लेवल पर वो ऑक्सीजन देते हैं तो हम बहुत सारी चीजों को कॉम्बैट कर पाते हैं मेरे दोस्त। दूसरा सिस्टम है हमारा नर्वस सिस्टम। अब हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है उसको समझो, उसके दो पार्ट्स हैं बेसिकली, जिसको लेमन लैंग्वेज में आसान भाषा में आपको समझाता हूं। सबसे पहला है फाइट एंड फ्लाइट सिस्टम, दूसरा है हमारा रिलैक्सेशन सिस्टम। इन दोनों का बैलेंस लाइफ में बहुत जरूरी है, लेकिन हमारा रिलैक्सेशन सिस्टम एक्टिवेट ही नहीं हो पा रहा। इसको साइंटिफिक टर्म्स में समझाता हूं कि हमारी बॉडी के दो पार्ट्स हैं। ऊपर के सिस्टम को, जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का ऊपर का पार्ट है, इसको बोला जाता है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, और हमारी बॉडी के नीचे के पार्ट को इसको बोला जाता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। और ये जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है इसको कनेक्ट करती है हमारी वेगस नर्व। इस वेगस नर्व में पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स होते हैं जिनके स्टिमुलेट होने से हमारी बॉडी के सारे सिस्टम्स प्रॉपरली काम करने लगते हैं। फियर मैनेजमेंट इंसान कर पाता है, मेंटल स्ट्रेंथ डेवलप कर पाता है, अपने विचारों पर कंट्रोल शुरू हो जाता है। वो छोटे-छोटे विचार जो स्ट्रेस में खींच के ले जाते हैं आदमी को और कई बार तो गलत डिसीजंस की तरफ ले जाते हैं, वो कभी इंसान नहीं लेगा जिसका parasympathetic nervous system properly stimulate हो जाए। इतनी पावरफुल चीज है। यानी ऑल इन ऑल ये हमारे अंदर जो एक हीलिंग इंटेलिजेंस है उसको एक्टिवेट कर देती है। जब हम deep breathing, डायाफ्रैग्मेटिक breathing लेंगे तो हमको deep breathing के इतने अमेजिंग बेनिफिट्स हैं। इनफैक्ट स्वामी रामा ने साइंस ऑफ ब्रेथ में तो इसको दुनिया की सबसे बड़ी पावर कहा है। कभी किसी you know video में डिस्कस करूंगा आपके साथ स्वामी रामा का, हो सकता है आपने नाम कभी ना कभी जरूर सुना हो। ऐसा व्यक्ति जिसने अमेरिकन्स को हैरान करके रख दिया था, अपनी ब्रेथ पर ऐसा कंट्रोल करके अपने शरीर को डेथ की स्टेट में लेकर के गए थे। वो रिसर्च कर करके पागल हो गए कि ये इंसान की पूरी हार्ट बीट नहीं चल रही, कुछ नहीं हो रहा, इंसान डेथ की स्टेट में, और थोड़ी देर के बाद अपनी ही इच्छा से वापस जीवित वापस वापस जीवित होकर के खड़े हो जाते हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हमको ये वाली पावर्स मिल जाएंगी, ये तो योगी थे, बड़ी प्रैक्टिसेस करते थे, लेकिन इतनी तो हम जरूर कर सकते हैं कि हम अपनी बॉडी को हेल्दी रखें, अपने पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करके अपने स्ट्रेस को खत्म कर लें, अपनी लाइफ की मेंटल क्लैरिटी को बढ़ा लें, इमोशंस को अच्छे से रेगुलेट कर लें। और अगर आप इसके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में, डीप में जानना चाहते हो तो आप हमारा जो री इन्वेंट योरसेल्फ प्रोग्राम होता है उसको ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और एक और हमारा वेलनेस के ऊपर अवेकन योर हीलिंग इंटेलिजेंस करके दो दिन का एक प्रोग्राम है, उसको भी अगर आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपके साथ शेयर कर देता हूं। और अगर नहीं करना तो कोई बात नहीं, इन वीडियोस पर जुड़े रहिए, बहुत अमेजिंग इंफॉर्मेशन मैं यहां भी आपके साथ शेयर करता रहता हूं। एक और रिसर्च हुई इस पर कि हमारी मैक्सिमम जो हीलिंग है ना वो पता है कब होती है? जब हम डीप स्लीप में जाते हैं। हाँ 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 कंफ्यूज नहीं होना, स्लीप में नहीं, डीप स्लीप में। स्लीप में ऑब्वियसली हम एक हीलिंग की स्टेट को एक्टिवेट करते हैं, लेकिन इंटेंस लेवल पर जो हमारी हीलिंग पावर है, वो रिपेयरिंग का जो बॉडी का मैकेनिज्म है वो एक्टिवेट होता है जब हम डीप स्लीप में जाते हैं। बहुत सारे लोग चार छह घंटे में ही अपनी इतनी बेहतर नींद को ले लेते हैं और बहुत सारे लोग दस घंटे सोने के बाद भी ऐसे उठते हैं कि जैसे पता नहीं दिमाग पे कितना बोझ रखा हो, क्योंकि हम डीप स्लीप में नहीं जा पाए, जो हीलिंग की स्टेट है उसमें नहीं जा पाए। क्यों? क्योंकि हमने deep breathing करके अपनी बॉडी को हाइपर ऑक्सीजनेटिव एनवायरनमेंट नहीं दिया, वेगस नर्व को स्टिमुलेट नहीं किया और अपने पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट नहीं किया, जो अब आपके साथ शेयर करता हूं कि कैसे करना है। इसकी चार पावरफुल टेक्निक्स मैं आपको बताने वाला हूं आज, जिसमें सबसे पहला है प्राणायाम। अब चाहे वो भ्रामरी हो, चाहे शीतकारी हो, चाहे अनुलोम विलोम हो या कपालभाति हो या फिर नाड़ी शोधन प्राणायाम हो। अब ये क्योंकि वाइडली ये चीजें अवेलेबल हैं यूट्यूब पर और बहुत जगह पर, तो प्राणायाम एक बहुत बेसिक सा हमारा योग है जो हमको अमेजिंगली वंडरफुली हेल्दी और हैप्पी रखता है। तो ये बहुत बेसिक सी एक्सरसाइजेस छोटी-छोटी आप करके अपनी लाइफ को ब्यूटिफाई कर सकते हैं, इस deep breathing को ले सकते हैं। लेकिन मैं उसके अलावा क्योंकि ये वाइडली अवेलेबल है, मैं आपको वो टेक्निक्स भी बताऊंगा जो आप अभी से मेरे साथ यहाँ पर प्रैक्टिस करना शुरू कर सकते हैं और उसके चेंजेस अभी इस वीडियो के खत्म होने से अपनी जिंदगी में देख सकते हैं। तो प्राणायाम के अलावा बाकी की तीन breathing, breathing techniques हैं, deep breathing, सिस्टमैटिक breathing और डायनामिक breathing. इसमें अलग-अलग पैटर्न्स आएंगे, बहुत ध्यान से सुनना इसलिए मैं बोल रहा हूं ताकि आप इसका मैक्सिमम बेनिफिट ले सको। सबसे पहले है deep breathing. अब ये deep breathing हमें कब करनी चाहिए? इसका सबसे बेहतर, सबसे जो बेस्ट जो टाइम होता है वो होता है सुबह, जब हम खाली पेट होते हैं, कि आपने बहुत स्लो ब्रेथ को इनहेल करना है, उसको फील करना है कि वो आपके चेस्ट को एक्सपैंड ना करे, आपके पेट को यानी स्टमक को एक्सपैंड करे। बहुत बड़ा कारक होता है, फैक्टर होता है ये हमारी लंबी उम्र को देने का, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इंसान को उम्र नहीं मिली है, इंसान को दिन नहीं मिले कि इतने दिन जिंदा रहोगे, उसको मिली है सांसें। और आप देखोगे ये बहुत जगह पर रिसर्च करके प्रूव किया गया कि एक डॉग जो होता है, जो एक मिनट में पंद्रह से बीस पच्चीस सांस ले रहा होता है, उसका जीवन कितना होता है, मैक्सिमम आठ नौ साल का। वहीं जो एक कछुआ होता है वो एक मिनट में दो से तीन सांस ले रहा होता है और चार सौ साल तक जिंदा रहता है। तो बहुत से प्राणियों पर ये रिसर्च की गई और देखा गया कि जितनी ज्यादा deep breathing होगी उतनी ज्यादा हमारी हेल्थ बेटर होगी। और आप देखेंगे कि अगर आपने ये प्रैक्टिस शुरू की तो आपकी एक मिनट में वो जो सात से आठ या नौ या दस सांसें आ रही हैं वो तीन से चार रह जाएंगी। अगर आपने deep breathing किया, पांच सेकंड तक इनहेल कीजिए, पांच सेकंड तक एक्सहेल कीजिए। इसको धीरे-धीरे आप तीन से भी शुरू कर सकते हैं, चार से भी। अगर आप एस्थमेटिक हो या कोई ऐसी प्रॉब्लम हो तो इसको मत कीजिएगा, अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट कीजिएगा। लेकिन आप इसको तीन सेकंड से स्टार्ट करें, तीन सेकंड deep breathing इनहेल, पेट में जाए, तीन सेकंड एक्सहेल, फिर चार कीजिए, फिर पांच कीजिए, एक के बाद दो मिनट कीजिए, तीन और चार और पांच।
दूसरी breathing जिसको हम लोग बोलते हैं सिस्टमैटिक breathing. सिस्टमैटिक breathing आप पूरा दिन कर सकते हैं। deep breathing तो हमारे डायाफ्राम तक जाती है, लेकिन सिस्टमैटिक breathing में क्या होता है, आप बहुत ज्यादा गहरी लंबी सांस नहीं लेते, सिर्फ आप नोट करते हैं कि तीन सेकंड अगर सांस अंदर गई है तो तीन ही सेकंड बाहर आए। एक सिस्टम से पूरी की पूरी सांस चले। इससे जो हमारा फोकस और कंसंट्रेशन और अवेयरनेस है ना, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। और अभी आप मेरे साथ सिस्टमैटिक breathing करेंगे अभी के अभी। तीन सेकंड तक मैं बोलूंगा आपको सांस इनहेल करनी है और फिर तीन सेकंड आपको सांस छोड़नी है। ऐसा हम तीन बार करेंगे। रेडी? करने को तैयार? तो start. Inhale, one two three, exhale, one two three, inhale, one two three, exhale, one two three. मुझे एक बात बताओ, इतनी देर में कोई विचार नहीं आया होगा, मैं दावे से कह सकता हूं आपको। चौबीस घंटे दिमाग की बकबक चलती रहती है, पता है, और इसको कंट्रोल कर सकते हैं हम अपनी सिस्टमैटिक breathing से। और सोचो अगर हम ये फालतू के बकबक भरे इमोशन से बच जाएं, ओवर थिंकिंग से बच जाएं, तो लाइफ में क्या कुछ बेहतरीन नहीं कर सकते, है ना। रिदमिक breathing का दूसरा एक्सरसाइज है जिसको बॉक्स breathing बोला जाता है। बॉक्स breathing में जैसे एक बॉक्स के चार अलग-अलग एंगल्स होते हैं, चार डंडे अलग-अलग होते हैं, लाइंस अलग होती हैं, उसी तरह हमको चार फेजेस में अपनी breathing को लेना है। हमको इनहेल करना है तीन सेकंड, होल्ड करना है तीन सेकंड, एक्सहेल करना है, सांस छोड़नी है तीन सेकंड, और तीन सेकंड तक फिर बाहर रोको सांस को। और इसी प्रक्रिया को सात से आठ या दस बार कर लो, बस काफी है। इसको योग में कुंभक और रेचक भी बोला गया। जो हम सांस रोकते और ये बाहर अंदर रोकते और बाहर रोकते हैं ना, ये एक कुंभक की प्रक्रिया है। कभी डिस्कस करूंगा किसी वीडियो में। लेकिन आपको बॉक्स breathing करनी है, और ये आपको कब करनी है? दिन में एक बार, जब भी आप रिलैक्स होना चाहें, सिर्फ एक मिनट। मेरे दोस्त, मेरे भाई, एक मिनट का टाइम नहीं निकाल सकते हो यार, एक मिनट मेरे कहने पे। तीसरा breathing, powerful breathing, scientific breathing का जो एक प्रोसेस है वो आपको बताता हूं। उसको बोला जाता है straw breathing. Straw breathing, straw जो वो जिसको बहुत सारे लोग पाइप भी बोलते हैं, जिससे वो स्ट्रॉ से वो कुछ भी हम पी सकते हैं। तो आपको जब ब्रेथ लेनी है, तीन सेकंड तक आपको इनहेल करना है, उसके बाद अपने होठों को इस तरह से बना लेना है कि जैसे आपके मुंह में एक स्ट्रॉ हो, और आपको अपनी सांस ऐसे छोड़नी है जैसे कि आप स्ट्रॉ से सांस छोड़ रहे हो अपने मुंह से। और जितना आप इसको नैरो, छोटा कर पाएं, उतना ज्यादा बेहतर होगा। मैं आपको करके दिखाता हूं। तीन सेकंड का इनहेल, उसके बाद स्ट्रॉ से एक्सहेल।
और आप जब ये करेंगे आप देखेंगे एक तो अमेजिंग रिलैक्सेशन मिलेगा। सिर्फ तीन मिनट के अंदर आपका स्ट्रेस गायब ना हुआ तो नाम बदल देना, तीन मिनट के अंदर। दूसरा, इस स्ट्रॉ breathing को जो डायनामिक breathing का पैटर्न है, इसको करते हुए आपको तीन बातों का, चार बातों का सॉरी बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। सबसे पहला तो ये कि वो जो सांस है वो हमारी नाभि में, हमारे पेट तक जाए, डायाफ्राम तक जाए, चेस्ट में नहीं। दूसरी बात जो ध्यान रखनी है वो ये कि स्ट्रॉ से जब आप सांस को छोड़, यानी मुंह में स्ट्रॉ नहीं है लेकिन आपने ऐसा अपने अपने लिप्स को बना लेना है कि जिससे वो स्ट्रॉ की तरह बहुत बारीक बारीक आप देखेंगे बहुत टाइम लगेगा उस ब्रेथ को एक्सहेल होने में, तो वो धीरे धीरे ब्रेथ जो है आपकी स्ट्रॉ से बाहर जानी चाहिए। और एक मोमेंट पर आपको लगेगा कि सारी सांस निकल गई, उसके बाद भी एक सेकंड और लगाएं उस सांस को बाहर निकलने में, क्योंकि अभी भी पूरी कार्बन डाइऑक्साइड आपकी बॉडी से बाहर नहीं निकली है। लेकिन जो लोग अस्थमा के पेशेंट्स हैं वो इस एक्सरसाइज को नहीं करेंगे। और तीसरी चीज आपको क्या ध्यान रखनी है स्ट्रॉ breathing को करते हुए कि जब भी आप स्ट्रॉ से यानी मुंह के उस शेप से जब आप वो सांस बाहर फेंकेंगे तो उसके बाद आपका, क्योंकि अंदर से पूरा सिस्टम खाली हो गया, पूरी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल गई, अब आपकी बॉडी एकदम से सांस लेना चाहेगी। तो ये ध्यान रखना है कि वो करने के बाद एकदम से सांस नहीं लेनी है। याद रखना है कि ये स्ट्रॉ से जब सांस फेंकी है उसके बाद भी सांस आराम से ही वो तीन सेकंड, ऐसा नहीं कि बहुत स्लो deep breathing की तरह पूरा नहीं, बहुत स्लो नहीं, लेकिन आराम से सांस, वो आपको कोई जल्दबाजी नहीं करनी। तीसरी इस बात का ध्यान रखना है। और चौथा जो आपको ध्यान रखना है कि ये सारा प्रोसेस करते हुए आपके फेस पर एक जेंटल सी स्माइल हो, ताकि आपका माइंड इस प्रोसेस को कॉम्प्लिकेटेड नहीं सोचे और आपके अंदर वो जो पॉजिटिव न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं वो इस ब्रेथ के साथ रिलीज होते रहे, जो आपको चमत्कारी बेनिफिट दे सकते हैं, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में भी आपके साथ शेयर किया था कि ये बहुत पावरफुल साइंटिफिक प्रोसेस है। कई जगह पर इस चीज का उल्लेख किया गया है कि ये कैसे इंसान की जिंदगी को बदल सकता है, कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर सकता है। और मैं ये दुआ करता हूं कि आपकी जिंदगी में आप ऑप्टिमम लेवल की हेल्थ को अटेन करें, अचीव करें। आप अगर मुझे कुछ देना चाहते हो, मैंने आपको थोड़ा बहुत कुछ बताया है, तो उसके बदले में अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो एक बात मेरी याद रखना, कोई यहां बैंड बांध लेना, कुछ कोई रिंग डाल लेना, कोई यहां पर निशान बना लेना, उसको देख करके याद आ जाएगा कि जब भी दिन में आपको याद आए गहरी सांस लीजिए। तो अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो इस deep breathing का अपनी जिंदगी को उपहार दो, मेरे इस वीडियो के लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग बन जाएगा। और अगर आप अपने माइंड के, अपने इमोशंस के पैटर्न्स को हील करना चाहते हो, पेनफुल मेमोरीज को रिमूव करना चाहते हो, हमारा डिस्क्रिप्शन में इवेंट का लिंक है, Wellness Retreat दो दिन का पावरफुल इवेंट है, अवेकन योर हीलिंग इंटेलिजेंस, उसको चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आप ये सारे सात चक्रों को, नर्वस सिस्टम को, अपनी सांसों के स्वर विज्ञान को, जिसको हमारे योगियों ने प्रैक्टिस किया, जो मैं भी करता हूं और इसके क्या रिजल्ट्स बेनिफिट्स मिलते हैं, वो सब आपको बताऊंगा उस इवेंट में जिसका नाम है री इन्वेंट योरसेल्फ। दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में, चेक करना मत भूलना। तो मेरी पॉजिटिव वाइब्स आप सबके लिए, आपकी जिंदगी हैप्पी हो, हेल्दी हो, खुशनुमा हो, बेहतरीन हो, ऐसी दुआ करता हूं। I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life.
Be happy, be alive.